इस वीडियो में है क्लास टेंथ की एक्सरसाइज 4.1 का question number one. Question number one में हमें दिया है check whether the following equations are quadratic equations. जो भी हमें क्वेश्चन नंबर वन में इक्वेशंस दी गई हैं, हमें चेक करना है कि वो क्वाड्रेटिक इक्वेशंस हैं या नहीं। कोई भी इक्वेशन क्वाड्रेटिक इक्वेशन है या नहीं, इसको पता लगाने के लिए हमें उसे कंपेयर करना होगा क्वाड्रेटिक इक्वेशन की स्टैंडर्ड फॉर्म से, जो होती है ए एक्स स्क्वायर प्लस में बी एक्स प्लस में सी इक्वल्स टू में ज़ीरो, जहाँ पर ए की वैल्यू जो है वो ज़ीरो के इक्वल नहीं होनी चाहिए। अगर कोई भी इक्वेशन इस फॉर्म में है तो उसे कहा जाएगा quadratic equation. So first part में हमें यहाँ दिया है x प्लस वन का होल स्क्वायर इक्वल्स टू में टू एक्स माइनस थ्री। सबसे पहले इस इक्वेशन के ब्रैकेट्स को सोल्व करेंगे, उसके बाद जो हमारी वैल्यू आएँगी, जो हमारी इक्वेशन बनेगी, उसको इससे कंपेयर करेंगे। अगर इस फॉर्म में मिलेगी तो वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। सो सोल्व करते हैं फर्स्ट पार्ट को। सो यहाँ पर हमें दिया है x प्लस वन का होल स्क्वायर, इस पर फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। ये वाला a प्लस बी का होल स्क्वायर जो होता है a square plus b square plus two a b, इस फॉर्मूले को अप्लाई कर देते हैं यहाँ पर, जहाँ हमारी a की वैल्यू है x और b की वैल्यू है हमारी वन। सो ये हो जाएगा हमारा एक्स स्क्वायर प्लस में वन का स्क्वायर प्लस में टू मल्टीप्लाई में x मल्टीप्लाई में वन इक्वल्स टू में, यहाँ पर इक्वल्स टू में है टू मल्टीप्लाई में x माइनस थ्री। टू से सबसे पहले हम x को मल्टीप्लाई करेंगे, उसके बाद माइनस थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे। इस ब्रैकेट को भी हमें सोल्व करना है। सो टू से x को मल्टीप्लाई करने पर आ जाएगा टू एक्स, इसके बाद यहाँ पर टू प्लस में है थ्री माइनस में है, तो प्लस माइनस माइनस का साइन आ जाएगा। अब टू से थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा टू थ्री ज़ा सिक्स। सिंपली हमने यहाँ पर x प्लस वन का होल स्क्वायर, इस पर ये फॉर्मूला अप्लाई कर दिया जो आपने क्लास नाइन्थ में पढ़ा होगा। आगे सोल्व करते हैं इसे, तो यहाँ पर x square as it is आएगा, प्लस में वन का स्क्वायर वन ही होगा, इसके बाद प्लस का साइन आ जाएगा, टू मल्टीप्लाई में x मल्टीप्लाई में वन। सबसे पहले नंबर वाले पार्ट्स को मल्टीप्लाई कर देते हैं, टू को वन से मल्टीप्लाई करेंगे टू ही रहेगा, और इनमें x मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा टू एक्स इक्वल्स टू में two x minus six as it is. अब सिंपली इस साइड में जो टर्म्स है इन सभी टर्म्स को इस साइड में हम इकट्ठा कर लेंगे। तो सबसे पहले यहाँ लिखेंगे एक्स स्क्वायर, इसके बाद प्लस वन प्लस में two x as it is, इस साइड वाली टर्म्स एज इट इज यहाँ पर आ जाएँगी। इसके बाद इस साइड में है प्लस टू एक्स, इस साइड में लेके आएँगे तो ये हो जाएगा माइनस में टू एक्स। इसी तरह से यहाँ पर है माइनस सिक्स, इसको इधर लेके आएँगे तो ये हो जाएगा प्लस का सिक्स, और इक्वल्स टू में इस साइड में कोई भी टर्म हमारी बची नहीं तो इक्वल्स टू में आ जाएगा ज़ीरो। यहाँ पर आप सिंपली देख सकते हो two x minus two x, two x में से टू एक्स को माइनस करेंगे तो जीरो आ जाएगा, या फिर सिंपली इन टर्म्स को कर देंगे कैंसिल। इसके बाद यहाँ पर हमारा x square as it is आएगा, प्लस में यहाँ पर नंबर वाले पार्ट कौन से है, कांस्टेंट टर्म जिसके साथ कोई भी वेरिएबल नहीं है, ये है प्लस वन और प्लस सिक्स, दोनों को ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा सेवन। इसके अलावा सभी टर्म्स हमने कैलकुलेट कर ली या फिर कैंसिल हो गई हैं, तो इक्वल्स टू में आ जाएगा यहाँ पर जीरो, से ये आ गया जीरो। अब आप देख सकते हैं ये किस फॉर्म में है, ये है एक्स स्क्वायर प्लस में सेवन, एक्स वाली टर्म यहाँ पर मिसिंग है। इसका मतलब है जो एक्स वाली हमारी टर्म है उसमें बी की वैल्यू है जीरो। कंडीशन क्या है, ए की वैल्यू जीरो नहीं होनी चाहिए। तो आप देख सकते हैं एक्स स्क्वायर का यहाँ पर कोफिशिएंट कुछ भी नहीं दे रखा, तो इसका मतलब होता है वन, ए की वैल्यू जीरो नहीं है और हमें यहाँ पर स्क्वायर भी दिया गया है एक टर्म का, तो ये इक्वेशन हमारी क्या हो जाएगी, क्वाड्रेटिक इक्वेशन। इस इक्वेशन को हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, एक्स स्क्वायर प्लस में जीरो एक्स प्लस में सेवन इक्वल्स टू में जीरो। जो हमारी एक्स वाली टर्म है वो इसमें नहीं दी गई है, इसका मतलब जो उसका कोफिशिएंट है वो जीरो है। अगर जीरो से एक्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा जीरो, यानी कि ये इक्वेशन इस स्टैंडर्ड फॉर्म में है जहां पर ए की वैल्यू जीरो नहीं है। तो ये इक्वेशन क्या है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। सो यहां पर लिख देंगे hence it is a quadratic equation. First part हो जाता है यहीं पर कंप्लीट, ये एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। आते हैं सेकंड पार्ट पर। तो सेकंड पार्ट को भी सोल्व करेंगे तो इस साइड में x square minus two x as it is आएगा, ये आ गया एक्स स्क्वायर माइनस में टू एक्स इक्वल्स टू में यहाँ पर क्या है माइनस टू और three minus one, minus two को इस ब्रैकेट से मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस टू को पहले थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, उसके बाद माइनस टू को माइनस एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे। तो ये है माइनस में, ये है प्लस में, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा माइनस, और टू को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा सिक्स। इसके बाद माइनस माइनस, ये एक्स भी माइनस में, टू भी माइनस में, तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, और टू को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा टू एक्स। ब्रैकेट्स को हमने सोल्व कर लिया है तो सभी टर्म्स को अब इस साइड में लेके आएंगे। तो इस साइड में सबसे पहले जो टर्म्स है उनको एज it is लिखेंगे, एक्स स्क्वायर माइनस में टू एक्स इक्वल्स टू का साइन नहीं लगाएंगे, जो हमारी ये वाली टर्म है माइनस सिक्स इसको इधर लेके आएंगे तो ये हो जाएगा हमारा प्लस का सिक्स। इसके बाद ये टू एक्स है इसको भी इधर लेके आएंगे, प्लस का है दूसरी साइड में, इस साइड आगे हो जाएगा माइनस का टू एक्स। इस साइड में कोई भी टर्म नहीं बची तो इक्वल्स टू में लगा देंगे जीरो। अब आगे सोल्व करेंगे तो एक्स स्क्वायर वाली टर्म एज it is आएगी। इसके बाद यहाँ पर आप देखो एक्स वाली टर्म कहाँ पर है, ये एक्स वाली टर्म है और ये एक्स वाली टर्म है, दोनों क्या है माइनस में, इनका साइन क्या रहेगा माइनस का ही रहेगा। इसके अलावा ये ऐड भी हो जाएंगी साथ में। सो टू एक्स प्लस में टू एक्स, ये दोनों ऐड होने पर हो जाएंगी फोर एक्स, यानी कि माइनस टू एक्स और माइनस टू एक्स ये हो जाएंगी माइनस में फोर एक्स। इसके बाद कॉन्स्टेंट टर्म हमारी बचती है सिक्स, सो प्लस में सिक्स आ जाएगा और इक्वल्स टू में जीरो। आप क्लियरली देख सकते हैं ये किस फॉर्म में है, a x square plus b x plus c equals to में जीरो, जहां पर ए की वैल्यू जीरो नहीं है। यहाँ पर ए की वैल्यू है वन, बी की वैल्यू है माइनस फोर और सी की वैल्यू है सिक्स इक्वल्स टू में जीरो। ये बिल्कुल ही स्टैंडर्ड फॉर्म में है। सो हम यहाँ पर लिख देंगे hence it is a quadratic equation.
इसी के साथ सेकंड पार्ट हो गया कंप्लीट। थर्ड पार्ट के लिए चलते हैं नेक्स्ट पेज पर। सो ये है थर्ड पार्ट, इसको भी सोल्व करेंगे और कंपेयर करेंगे क्वाड्रेटिक इक्वेशन की स्टैंडर्ड फॉर्म से। सो इसके ब्रैकेट्स को सोल्व करना होगा, उसके लिए हमें यहाँ पर है x minus two और x plus one. इस x से हम x को मल्टीप्लाई करेंगे, उसके बाद इस x से वन को मल्टीप्लाई करेंगे इसी तरह से। इसके बाद यहाँ पर है माइनस टू, तो माइनस टू से हम इस x को मल्टीप्लाई करेंगे, उसके बाद इसी माइनस टू से वन को मल्टीप्लाई करेंगे। सिंपल इसी तरह से सोल्व की जाती हैं कोई भी इक्वेशन इस तरह की जो दो ब्रैकेट्स में दी गई हो। तो x को x से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा x का स्क्वायर। इसके बाद यहाँ पर x से वन को मल्टीप्लाई करेंगे तो x से वन को मल्टीप्लाई करने पर x ही आएगा। इसके बाद है यहाँ पर माइनस टू और ये है x plus में, तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, sorry minus plus minus plus भी माइनस ही होगा। तो यहाँ पर आ गया माइनस और टू से यहाँ पर x को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा टू एक्स। इसके बाद यहाँ पर क्या है, माइनस टू से प्लस वन को मल्टीप्लाई करना, तो माइनस प्लस फिर से साइन क्या आएगा, माइनस का ही आएगा, और टू से यहाँ पर वन को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा टू। इसके बाद इक्वल्स का साइन लगाएंगे, यहाँ पर भी हम बिल्कुल सेम मेथड अप्लाई करेंगे, x को x से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर। इसके बाद x को प्लस थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा प्लस में थ्री एक्स। इसके बाद यहाँ पर है माइनस वन मल्टीप्लाई में x, minus plus minus का साइन आएगा, आ गया माइनस का साइन, और वन को x से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा x। इसके बाद वन से यहाँ पर हमें मल्टीप्लाई करना है थ्री को, माइनस प्लस फिर से माइनस का साइन आएगा, और थ्री से वन को मल्टीप्लाई करेंगे या फिर वन को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा थ्री। आगे सोल्व करेंगे इसे, तो इस साइड में x square as it is आएगा। अब आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर है x और ये है टू एक्स। एक्स में से टू एक्स को माइनस करेंगे, छोटी वाली टर्म में से बड़ी वाली टर्म को माइनस कर रहे हैं तो माइनस में आएगी। इसके बाद x से टू एक्स को माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा x। इसके बाद इन दोनों को सोल्व करने पर आ गया माइनस में x और उसके बाद minus two as it is, ये आ गया माइनस टू इक्वल्स टू में यहाँ पर है x square as it is. इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो दो टर्म x में है, तो थ्री एक्स में से x को माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा प्लस में टू एक्स और इसके बाद कांस्टेंट टर्म हमारी minus three as it is. अब इस साइड में जो भी टर्म्स दी गई हैं इन सभी को इस साइड में शिफ्ट करेंगे, तो इस साइड वाली टर्म्स को सबसे पहले यहाँ पर लिख लेते हैं, ये हैं एक्स स्क्वायर माइनस में एक्स माइनस टू। अब इस साइड वाली टर्म एक्स स्क्वायर इस साइड में आके हो जाएगी माइनस में एक्स स्क्वायर, दूसरी साइड में यहाँ पर है टू एक्स प्लस का टू एक्स इस साइड में आके हो जाएगा माइनस का टू एक्स। इसी तरह से यहाँ पर है माइनस थ्री इस साइड में होके आ जाएगा प्लस थ्री और इक्वल्स टू में कोई भी टर्म इस साइड में नहीं बची, सभी को हमने इस साइड में शिफ्ट कर दिया तो यहाँ पर आ जाएगा ज़ीरो। अब आप यहाँ पर देखो एक्स स्क्वायर ये प्लस में है, ये एक्स स्क्वायर माइनस में है तो इस एक्स स्क्वायर से ये वाला एक्स स्क्वायर हो जाएगा कैंसिल, या फिर कह सकते हैं एक्स स्क्वायर में से एक्स स्क्वायर को माइनस कर दिया तो हो गया ज़ीरो, सिर्फ़ कैंसिल ही कर देंगे तो काम चल जाएगा हमारा। इसके बाद एक्स वाली टर्म्स को देखते हैं, यहाँ पर है माइनस टू एक्स, यहाँ पर है माइनस एक्स, दोनों टर्म्स माइनस में है तो साइन रहेगा माइनस का ही और दोनों टर्म्स ऐड हो जाएँगी, तो माइनस एक्स और माइनस टू एक्स ये हो जाएगा माइनस में थ्री एक्स। एक्स वाली टर्म्स को हमने सोल्व कर लिया, बची हमारी कांस्टेंट टर्म जिसके साथ कोई भी वेरिएबल नहीं दिया गया है, तो ये है माइनस टू और ये है प्लस में थ्री, तो प्लस वाली थ्री पहले लेंगे, plus three minus two, three में से टू को माइनस कर देंगे तो ये आ जाएगा प्लस में वन और इक्वल्स टू में ज़ीरो एज it is. इस इक्वेशन का सोल्व करने पर मिला हमें minus three x plus one equals to में ज़ीरो। क्या ये इक्वेशन इस स्टैंडर्ड फॉर्म में है? नहीं है, तो यहाँ पर लिख देंगे hence it is not quadratic equation. ये वाली इक्वेशन क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं है क्योंकि यहाँ पर जो एक्स स्क्वायर वाली टर्म है वो बिल्कुल यहाँ पर कैंसिल हो गई, और वो टर्म जिसका स्क्वायर किया गया है अगर वो टर्म मिसिंग है तो उस इक्वेशन को हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं कह सकते। सो ये इक्वेशन क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं है। आते हैं फोर्थ पार्ट पर। सो फोर्थ पार्ट में भी इन ब्रैकेट्स को सोल्व करेंगे, तो यहाँ पर सबसे पहले करेंगे x से हम 2x को मल्टीप्लाई, उसके बाद x से 1 को मल्टीप्लाई। X से 2x को मल्टीप्लाई करने पर आ जाएगा 2x square, इसके बाद यहाँ पर x से 1 को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा x, क्योंकि किसी भी टर्म को 1 से मल्टीप्लाई करने पर वो टर्म एज it is रहती है, उसमें कोई भी चेंज नहीं आता है। सो x से 1 को मल्टीप्लाई करने पर ये आ गया प्लस में x एज it is. इसके बाद माइनस थ्री है, इसको टू एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, ये है माइनस में, ये है प्लस में, माइनस प्लस क्या होगा, माइनस प्लस हो जाएगा माइनस और थ्री से टू एक्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री टू जा हो जाएगा सिक्स और एक्स इसके साथ आ जाएगा एज it is, तो ये हो जाएगा सिक्स एक्स। इसके बाद माइनस थ्री से वन को मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस थ्री से वन को मल्टीप्लाई करने पर आएगा minus three as it is, क्योंकि मैंने बताया था, अभी बताया था मैंने कि किसी भी टर्म को वन से मल्टीप्लाई करने पर वो टर्म एज it is रहती है, उसमें कोई भी चेंज नहीं आता है। अब इक्वल्स टू का साइन एज it is आएगा, यहाँ पर क्या है एक्स, एक्स को इस एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, उसके बाद इस एक्स को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, सो एक्स को एक्स से मल्टीप्लाई करने पर आ जाएगा एक्स का स्क्वायर, इसके बाद एक्स को यहाँ पर फाइव से मल्टीप्लाई करने पर आ जाएगा फाइव एक्स, तो ये आ गया प्लस में फाइव एक्स। अब इसको आगे सोल्व करेंगे तो हमारे इस साइड में two x square as it is आएगा, आगे है यहाँ पर x minus में सिक्स एक्स, दोनों टर्म क्या है x वाली है तो इनको सोल्व करेंगे, x में से सिक्स एक्स को माइनस करेंगे, छोटी वाली टर्म में से बड़ी वाली टर्म को माइनस किया जा रहा है तो आंसर आएगा हमारा माइनस में, और x में से सिक्स एक्स को माइनस करेंगे तो आना चाहिए माइनस फाइव, तो माइनस पहले ही लगा दिया, यहाँ पर आ जाएगा माइनस फाइव एक्स, जो हमारी टर्म है वो एज it is आएगी। इसके बाद आ जाएगा यहाँ पर minus three as it is और इक्वल्स टू में एक्स स्क्वायर प्लस में फाइव एक्स, ये वाली टर्म आ जाएंगी एज it is. अब क्या करेंगे, इस साइड में जो ये दोनों टर्म है इनको इस साइड में ही शिफ्ट कर लेंगे। तो इस साइड वाली टर्म सबसे पहले एज it is लिखेंगे, ये आएगा हमारा टू एक्स स्क्वायर माइनस में फाइव एक्स माइनस थ्री। अब इस साइड में एक्स स्क्वायर प्लस में और फाइव एक्स भी प्लस में, दोनों टर्म इस साइड आएंगी तो हो जाएंगी माइनस में, तो ये आ गया माइनस में एक्स स्क्वायर माइनस में फाइव एक्स, और इस साइड में कोई भी हमारी टर्म नहीं बची, दोनों टर्म्स को हमने इस साइड में शिफ्ट कर दिया तो इक्वल्स टू में आएगा जीरो। अब आगे सोल्व करेंगे तो सबसे पहले देखेंगे एक्स स्क्वायर वाली टर्म्स को। यहाँ पर है टू एक्स स्क्वायर, यहाँ पर है minus x square. Two x square में से माइनस कर देंगे एक्स स्क्वायर को तो ये आ जाएगा यहाँ पर एक्स स्क्वायर। जो हमारी एक्स स्क्वायर वाली टर्म्स है इसमें से इसको माइनस कर दिया तो आ गया एक्स स्क्वायर। इसके बाद देखेंगे एक्स वाली टर्म्स को, तो यहाँ पर है माइनस फाइव, यहाँ पर भी है माइनस फाइव, दोनों टर्म्स माइनस की हैं तो इनका सिंबल माइनस ही रहेगा और दोनों टर्म्स हो जाएंगी add. So minus five x और माइनस फाइव एक्स ये हो जाएंगे माइनस में टेन एक्स। इसके बाद कांस्टेंट टर्म पर फोकस करते हैं, कांस्टेंट टर्म हमारी अकेली है माइनस थ्री, तो ये आ जाएगा एज it is. सो ये आ गया माइनस थ्री। सभी टर्म्स हमने सोल्व कर ली हैं तो इक्वल्स टू में जीरो लगा देंगे। अब कंपेयर कर लीजिए इस इक्वेशन को, क्या ये स्टैंडर्ड फॉर्म में है? ए की वैल्यू एक्स स्क्वायर हमारा दिया गया है, यानी हमारी ए की वैल्यू जीरो के इक्वल नहीं है, ए की वैल्यू है हमारी वन। ये इक्वेशन बिल्कुल ही स्टैंडर्ड फॉर्म में है, तो यहां पर लिख देंगे hence it is a quadratic equation. ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। अगर आपसे कोई पूछ ले ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्यों है, आपको सिंपली आंसर कर देना है क्योंकि ये स्टैंडर्ड फॉर्म में दी गई है a x square plus b x plus c equals to में जीरो, जहां पर ए जीरो के इक्वल नहीं है। यही स्टैंडर्ड फॉर्म में है, इसलिए हम कह सकते हैं ये इक्वेशन क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। चलते हैं नेक्स्ट पेजेस पर नेक्स्ट पार्ट्स के लिए। सो फिफ्थ पार्ट पर आते हैं। फिफ्थ पार्ट में जो भी हमें ये दिया गया है इसको सोल्व करेंगे। तो यहाँ पर टू एक्स से पहले एक्स को मल्टीप्लाई करेंगे, उसके बाद टू एक्स से माइनस थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे। टू एक्स से एक्स को मल्टीप्लाई करने पर आ जाएगा टू एक्स स्क्वायर। इसके बाद टू एक्स से माइनस थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे, ये प्लस में माइनस में प्लस माइनस माइनस आ जाएगा। उसके बाद टू एक्स से थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा सिक्स एक्स। इसके बाद जैसे हमने टू एक्स को इन दोनों टर्म से मल्टीप्लाई किया है, बिल्कुल उसी तरह से माइनस वन से इन दोनों टर्म को मल्टीप्लाई करेंगे तो वन से एक्स को मल्टीप्लाई करेंगे, एक्स ही रहेगा, ये है माइनस में ये है प्लस में, तो माइनस प्लस आ जाएगा माइनस, और एक्स से वन को मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा एक्स। इसी तरह से माइनस वन से माइनस थ्री को माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, और वन से थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा थ्री। इसके बाद इक्वल्स का साइन लगाएंगे, जैसे हमने यहाँ पर किया है बिल्कुल इसी तरह से यहाँ पर करेंगे। एक्स से पहले एक्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स से एक्स को मल्टीप्लाई करने पर आ जाएगा एक्स का स्क्वायर। इसके बाद एक्स से माइनस वन को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये है इस साइड में प्लस, इस साइड ये है वन माइनस में, तो प्लस माइनस ये आ जाएगा माइनस और एक्स से वन को मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा एक्स। अब फाइव से एक्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा प्लस में फाइव एक्स। इसके बाद फाइव से हम माइनस वन को मल्टीप्लाई करेंगे, प्लस माइनस माइनस और फाइव को वन से मल्टीप्लाई करने पर आ जाएगा फाइव। आगे सोल्व करते हैं इसे, तो इस साइड में हमारा two x square as it is, जो एक्स वाली टर्म्स है यहाँ पर देखो minus six x minus x, इसको सोल्व करने पर क्या आएगा माइनस में seven x, minus sign as it is रहेगा, दोनों टर्म ऐड हो जाएंगी क्योंकि ये दोनों माइनस में है, तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस में सेवन एक्स, इन दोनों को सोल्व करने पर माइनस सिक्स एक्स और माइनस एक्स, इन दोनों को सोल्व करने पर आ गया माइनस सेवन एक्स और इसके बाद plus three as it is यहाँ पर आ जाएगा। सो ये आ गया प्लस थ्री इक्वल्स का साइन एज it is, यहाँ पर एक्स स्क्वायर भी आ जाएगा एज it is. अब यहाँ पर क्या है फाइव एक्स प्लस में है और एक्स ये वाला माइनस में है, सो प्लस वाले में से इसको माइनस कर देंगे, फाइव एक्स में से एक एक्स को माइनस कर देंगे तो ये हो जाएगा प्लस का फोर एक्स और माइनस फाइव आ जाएगा एज it is, ये माइनस फाइव यहाँ पर आ गया एज it is. अब जो भी इस साइड में ये टर्म्स दी गई हैं इन सभी को इस साइड में शिफ्ट करेंगे तो ये है हमारा two x square minus seven x plus में थ्री, ये वाली टर्म सबसे पहले यहाँ पर लिखेंगे, इसके बाद इन टर्म्स को इस साइड में लेके आएंगे, जो प्लस में इस साइड में टर्म है वो इस साइड आके हो जाएंगी माइनस में और जो माइनस में इस साइड होके आके हो जाएंगी प्लस में। सो इस साइड में एक्स स्क्वायर प्लस में इधर आके हो जाएगा माइनस का एक्स स्क्वायर, इस साइड हमारा फोर एक्स प्लस में है तो इस साइड आके हो जाएगा माइनस का फोर एक्स, फाइव कैसे है इस साइड में माइनस में, तो इस साइड लेके आएंगे तो ये हो जाएगा प्लस में फाइव और इक्वल्स टू में आ जाएगा जीरो। अब सिंपली यहाँ पर एक्स स्क्वायर वाली टर्म्स को देखेंगे, सबसे पहले तो ये है two x square minus x square, two x square में से वन एक्स स्क्वायर को माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा भाई एक्स का स्क्वायर। इसके बाद वाली एक्स की टर्म्स को देखेंगे तो minus seven x minus four x, ये भी माइनस में है ये भी माइनस में है, साइन रहेगा माइनस का ही लेकिन दोनों हो जाएंगे add, so seven x plus में फोर एक्स ये हो जाएगा इलेवन एक्स, साइन कैसा रहेगा माइनस का ही तो आ जाएगा इलेवन एक्स, एक्स वाली माइनस सेवन एक्स और माइनस फोर एक्स की जगह पर आ गया ये माइनस इलेवन एक्स। अब आते हैं कांस्टेंट टर्म जिसके साथ कोई भी वेरिएबल नहीं दिया गया है, सो ये है थ्री ये है फाइव, दोनों प्लस में है तो दोनों हो जाएंगे ऐड, तो आ जाएगा प्लस में एट इक्वल्स टू में जीरो। फाइनली फिफ्थ पार्ट को सोल्व करने पर हमें मिला x square minus eleven x plus eight equals to में जीरो। अब आप देख सकते हैं क्या ये स्टैंडर्ड फॉर्म में है, बिल्कुल है, तो यहां पर लिख देंगे hence it is a quadratic equation. अगर ये स्टैंडर्ड फॉर्म में हमें मिल गई तो ये क्या है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। सिक्स्थ पार्ट को देखते हैं तो इस साइड वाली हमारी टर्म एज it is आएंगी और इस साइड में हम अप्लाई करेंगे ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला। फॉर्मूला क्या होता है यहाँ पर पहले लिख देता हूं मैं।
A minus B का होल स्क्वायर होता है a square plus b square minus two a b, जो आप क्लास नाइन्थ में और क्लास एट्थ में भी आप पढ़ चुके होंगे। सो राइट साइड वाली टर्म्स जो है, इन पर अप्लाई कर देंगे हम ये फॉर्मूला। तो सोल्व करते हैं इसे, इस साइड वाली, लेफ्ट साइड वाली सभी टर्म्स आ जाएंगी एज it is. तो आ गया एक्स स्क्वायर प्लस में three x plus one equals to में, यहाँ पर ये किस फॉर्म में है, ए माइनस बी के होल स्क्वायर की फॉर्म में है। तो इस फॉर्मूले में वैल्यूज को पुट कर देंगे तो ये आएगा हमारा एक्स स्क्वायर प्लस में टू का स्क्वायर प्लस में टू मल्टीप्लाई में यहाँ पर एक्स, उसके बाद माइनस टू। आगे सोल्व करेंगे तो इस साइड वाली हमारी टर्म्स एज it is आएंगी, एक्स स्क्वायर प्लस में three x plus one equals to में यहाँ पर हमारा क्या है, x square as it is आएगा प्लस में टू का स्क्वायर क्या होता है, ये है यहाँ पर टू का स्क्वायर, टू का स्क्वायर हो जाएगा टू मल्टीप्लाई में टू इक्वल्स टू में फोर। सो उसके बाद यहाँ पर देखो टू मल्टीप्लाई में एक्स टू एक्स, उसके बाद टू एक्स को माइनस टू से मल्टीप्लाई करेंगे, ये है प्लस में, ये है माइनस में, प्लस माइनस माइनस होगा और टू को टू एक्स को टू से एक्स को मल्टीप्लाई किया टू एक्स, टू एक्स को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा फोर एक्स। सो इन तीनों को मल्टीप्लाई करने पर यहां आ जाएगा माइनस में फोर एक्स। अब जो भी राइट साइड में टर्म्स हैं इन सभी को करेंगे इस साइड में शिफ्ट, उससे पहले इन सभी टर्म्स को एज it is यहाँ पर लिख लेते हैं। तो ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस में थ्री एक्स प्लस में वन, दूसरी साइड जो भी प्लस में है, इस साइड जो भी प्लस में है इस साइड आके हो जाएंगी माइनस में और माइनस वाली हो जाएंगी प्लस में। तो ये आ जाएगा यहाँ पर माइनस में एक्स स्क्वायर, इसके बाद माइनस में फोर और प्लस में फोर एक्स इक्वल्स टू में क्या आएगा, कुछ भी नहीं बचा इस साइड, राइट साइड तो आ जाएगा जीरो। अब आप देख सकते हो ये एक्स स्क्वायर प्लस में है, ये एक्स स्क्वायर माइनस में है, तो इससे ये वाला एक्स स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, या फिर कह सकते हो एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर हो गया माइनस। इसके बाद एक्स वाली टर्म्स को देखते हैं, एक्स वाली टर्म यहाँ पर है थ्री एक्स, ये है फोर एक्स, दोनों प्लस में है तो इनको ऐड करने पर आ जाएगा सेवन एक्स। अब आते हैं कॉन्स्टेंट टर्म्स पर, यहाँ पर है वन वन, इसके बाद है माइनस फोर, वन में से फोर को माइनस करेंगे तो यह आ जाएगा माइनस में थ्री और इक्वल्स टू में जीरो एज it is. क्या ये इक्वेशन आपको इस फॉर्म में दिख रही है? नहीं, यहाँ पर एक्स स्क्वायर वाली टर्म ही नहीं है, तो ये इक्वेशन हमारी किसी भी तरह से क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं हो सकती। फॉर्मूला रब कर देता हूं, तो यहां पर हम लिख देंगे hence it is not a quadratic equation. Six वाले पार्ट को सोल्व करने के बाद जो हमें इक्वेशन मिली वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि वो standard form a x square plus b x plus c equals to zero, जहां पर ए, ये एक्स की जगह पर ए आएगा, जहां पर a not equals to zero, zero नहीं होना चाहिए, ये इस फॉर्म में नहीं है, तो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं है। आते हैं सेवंथ पार्ट पर, इसमें हमें दिया है x प्लस टू की होल क्यूब। तो सबसे पहले इसका फॉर्मूला पता होना चाहिए, ये क्या है, a plus B की होल क्यूब की फॉर्म में है। सो इसका फॉर्मूला क्या होगा, सो ए प्लस बी की होल क्यूब का फॉर्मूला हो जाएगा A cube plus B cube plus में थ्री ए स्क्वायर बी प्लस में थ्री ए बी स्क्वायर। इस पर अप्लाई कर देते हैं, सिंपली आप कर सकते हो। क्लास नाइन्थ में इस फॉर्मूले से रिलेटेड आपने क्वेश्चंस भी किए हैं, तो इस पर अप्लाई करना कोई बड़ी बात नहीं है, आप कर सकते हो खुद से। यहाँ पर मैं कर देता हूँ फिर भी, तो ये आएगा एक्स की क्यूब प्लस में टू की क्यूब प्लस में थ्री एक्स स्क्वायर, टू आ जाएगा यहाँ पर मल्टीप्लाई में। ये क्या किया मैंने, थ्री ए स्क्वायर बी। इसके बाद लास्ट वाली टर्म आएगी थ्री ए बी स्क्वायर, तो यहाँ पर प्लस में three A as it is, sorry A नहीं आएगा एक्स आएगा, ठीक है, क्योंकि ए की वैल्यू क्या है यहाँ पर एक्स है, तो यहाँ पर आएगा एक्स और बी का स्क्वायर यानी कि टू का यहाँ पर स्क्वायर। इस साइड में हमारा क्या है टू एक्स, टू एक्स को पहले एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे, फिर टू एक्स को करेंगे वन से मल्टीप्लाई। सो टू एक्स को एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करने पर ये हो जाएगा टू एक्स की क्यूब, ये आ जाएगा टू एक्स की क्यूब, और टू एक्स को यहाँ पर माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे, ये प्लस में ये माइनस में, प्लस माइनस माइनस, और टू एक्स को वन से मल्टीप्लाई करने पर टू एक्स ही रहेगा, तो ये आ जाएगा माइनस में टू एक्स। अब आगे सोल्व करेंगे तो हमारी x की क्यूब एज इट इज आएगी, उसके बाद प्लस में टू की क्यूब, टू की क्यूब का मतलब क्या होगा, टू मल्टीप्लाई में टू मल्टीप्लाई में टू, यानी कि हो जाएगा एट। टू को आपस में ही तीन बार मल्टीप्लाई कर देना है, तो ये आ जाएगा एट। इसके बाद प्लस का साइन एज इट इज आएगा। यहाँ पर थ्री एक्स स्क्वायर से टू को मल्टीप्लाई करेंगे तो नंबर वाले पार्ट को नंबर वाले पार्ट से मल्टीप्लाई कर देते हैं, थ्री टू जा हो जाएगा six, x square as it is इसके साथ आ जाएगा, तो ये आ जाएगा सिक्स एक्स स्क्वायर। बिल्कुल इसी तरह से यहाँ पर है थ्री एक्स मल्टीप्लाई में टू का स्क्वायर, तो सबसे पहले टू का यहाँ पर जो स्क्वायर है इसे सोल्व करेंगे, टू का स्क्वायर हो जाएगा फोर, फोर को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेल्व, और एक्स इसके साथ एज इट इज, तो यहाँ पर आ जाएगा प्लस में ट्वेल्व एक्स। इस साइड वाली सभी टर्म्स को सोल्व करने पर आ गया ये इक्वल्स का साइन लगा के जो बची हुई राइट साइड वाली टर्म है वो एज इट इज यहाँ पर लिख देंगे, ये आ गया माइनस में टू एक्स। अब जो भी हमारी राइट हैंड साइड में टर्म्स हैं इन सभी को शिफ्ट करेंगे लेफ्ट हैंड साइड में, तो इस साइड वाली टर्म्स को लिख लेते हैं। सबसे पहले एक्स की क्यूब प्लस में एट प्लस में सिक्स एक्स स्क्वायर प्लस में ट्वेल्व एक्स। इसके बाद यहाँ पर ये, ये प्लस में है ये माइनस में है, तो इधर आके प्लस वाली माइनस हो जाएगी, माइनस वाली प्लस हो जाएगी, तो इस साइड पे आके हो जाएगा माइनस में टू एक्स की क्यूब, सॉरी इस साइड में माइनस में है तो इस साइड आके हो जाएगा प्लस में टू एक्स और इक्वल्स टू में आ जाएगा जीरो। अब यहाँ पर है x की पावर थ्री, ऐसी टर्म्स को ही सोल्व करते हैं जिनकी पावर है थ्री, तो यहाँ पर है और यहाँ पर है। X की पावर थ्री में से हम माइनस कर देंगे टू एक्स की पावर थ्री, छोटी टर्म में से बड़ी टर्म को माइनस कर रहे हैं तो आंसर आएगा हमारा माइनस में, तो x की क्यूब में से टू एक्स की क्यूब को माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा माइनस में x की क्यूब। सिंपली x क्यूब में से टू एक्स क्यूब को माइनस करने पर आ जाएगा माइनस में x की क्यूब। अब आते हैं एक्स स्क्वायर वाली टर्म्स पर, तो आप यहाँ पर देख सकते हो x वाली टर्म, एक्स स्क्वायर वाली टर्म हमारी सिर्फ यही है, तो ये यहाँ पर एज इट इज आ जाएगी प्लस में सिक्स एक्स स्क्वायर। इसके बाद आएंगे x वाली टर्म्स पर, तो यहाँ पर देखो ट्वेल्व एक्स प्लस में टू एक्स, ट्वेल्व एक्स और टू एक्स को प्लस करेंगे तो ये हो जाएगा प्लस में फोर्टीन एक्स इसके बाद कांस्टेंट टर्म पर आते हैं। कांस्टेंट टर्म हमारी यहाँ पर देख सकते हो सिर्फ़ एट है। तो ये प्लस एट आ जाएगा एज it is और इक्वल्स टू में आ जाएगा ज़ीरो। सेवंथ पार्ट में जो हमें प्रॉब्लम दी गई है, इसको सोल्व करने पर आ गई हमारी ये इक्वेशन। अब इसको कंपेयर कर लेते हैं किस इक्वेशन से, ए एक्स स्क्वायर प्लस में बी एक्स प्लस में सी इक्वल्स टू में ज़ीरो, जहाँ पर ए की वैल्यू जो है वो ज़ीरो के इक्वल नहीं होनी चाहिए। इससे कंपेयर कर लेते हैं, पता चल जाएगा हमें ये इक्वेशन क्वाड्रेटिक है या नहीं। क्वाड्रेटिक इक्वेशन के स्टैंडर्ड फॉर्म में आप देख सकते हो कि इसकी डिग्री क्या होती है टू, डिग्री यानी कि highest power highest power two होनी चाहिए। अगर आप इस इक्वेशन को देखोगे तो इसकी डिग्री क्या है, थ्री है। तो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन की डिग्री यानी कि हाईएस्ट पावर टू होती है, टू से ज़्यादा नहीं होती। इस इक्वेशन की डिग्री है थ्री, तो ये इक्वेशन हमारी क्वाड्रेटिक नहीं होगी। सो यहाँ पर हम लिख देंगे hence it is not a quadratic equation. इसको सोल्व करने के बाद जो हमें इक्वेशन मिली ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं है, क्योंकि इसकी डिग्री यहाँ पर क्या है, थ्री है। तो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं है तो कौन सी इक्वेशन है? ऐसी इक्वेशन जिसकी डिग्री थ्री हो, हाईएस्ट पावर थ्री हो, उस इक्वेशन को क्या कहा जाता है? कमेंट करके बताओ गाइज। क्वेश्चन नंबर वन का लास्ट यानी कि एट्थ पार्ट। सो इसमें दिया है x cube minus four x square minus x plus one equals to में एक्स माइनस टू की होल क्यूब। सो इस साइड में फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, इस साइड वाली टर्म हमारी एज it is आएँगी। सो यहाँ पर हम लिखते हैं एक्स की क्यूब माइनस में फोर एक्स स्क्वायर माइनस में एक्स प्लस में वन इक्वल्स टू में एक्स माइनस टू, ये किस फॉर्म में है, ए माइनस बी के होल क्यूब की फॉर्म में। सो इसका फॉर्मूला क्या होता है, सो ए माइनस बी की होल क्यूब का फॉर्मूला हो जाएगा ए क्यूब माइनस में b cube minus three a square b plus में थ्री ए बी स्क्वायर। इसको अप्लाई कर देंगे इसमें इस साइड में एक्स माइनस टू की होल क्यूब पर। सो यहाँ पर अप्लाई करते हैं, बिल्कुल सिंपल है अप्लाई करना, आपने क्लास नाइन्थ में किया ही होगा, आप खुद भी अप्लाई कर सकते हैं। सो यहाँ पर आ जाएगा एक्स की क्यूब, इसके बाद माइनस में टू की क्यूब आ जाएगी, इसके बाद माइनस में थ्री ए स्क्वायर यानी कि एक्स का स्क्वायर आ जाएगा, उसके बाद यहाँ पर है बी, बी क्या होगा हमारा, ये आ जाएगा टू, इसके बाद प्लस में थ्री ए की वैल्यू आ जाएगी एक्स और बी की वैल्यू यहाँ पर में आ, यहाँ पर आ जाएगी टू का स्क्वायर। सिंपली हमने इस पे ये वाला फॉर्मूला अप्लाई कर दिया, जो बिल्कुल इजी साइज की एक्सप्लेनेशन देने की I think जरूरत नहीं है, क्योंकि क्लास नाइन्थ में आपने इस तरह के क्वेश्चंस किए हैं। सो, इस साइड वाली हमारी टर्म्स एज it is आएँगी, इनको लिख देते हैं एक्स की क्यूब माइनस में फोर एक्स स्क्वायर माइनस में x plus one equals to में, यहाँ पर सभी को सोल्व करते जाएँगे, एक्स की क्यूब एज it is आएगी, इसके बाद क्या है minus sign as it is है, minus sign as it is, two की क्यूब क्या होगी, टू की क्यूब हो जाएगी हमारी एट, इसके बाद यहाँ पर देखो minus sign as it is आएगा, थ्री को टू से मल्टीप्लाई करेंगे हो जाएगा थ्री टू जा सिक्स और x square as it is, तो ये आएगा माइनस में three sorry six x square, ये आ गया सिक्स एक्स स्क्वायर। इसके बाद यहाँ पर टू का स्क्वायर होता है फोर, फोर को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे हो जाएगा ट्वेल्व, ट्वेल्व एक्स, ये आ जाएगा प्लस में ट्वेल्व एक्स, तो ये आ गया अब जो भी हमारी राइट साइड में ये टर्म्स है, इन सभी टर्म्स को शिफ्ट करेंगे इस साइड में, जो इस साइड में प्लस है वो माइनस हो जाएँगी और माइनस जो है वो प्लस हो जाएँगी इस साइड में शिफ्ट करने पर। सबसे पहले इस साइड वाली टर्म्स हमारी एज it is लिख देंगे, तो ये है एक्स क्यूब माइनस में फोर एक्स स्क्वायर माइनस में एक्स प्लस वन, दूसरी साइड से एक्स क्यूब इधर आके हो जाएगा माइनस का एक्स क्यूब, दूसरी साइड से माइनस एट इधर आके हो जाएगा प्लस में एट, दूसरी साइड से माइनस सिक्स एक्स इस तरफ आके हो जाएगा प्लस में सिक्स एक्स स्क्वायर, सॉरी ये क्या बोला था मैंने, सिक्स एक्स बोला था, सिक्स एक्स स्क्वायर इस साइड में ये प्लस में आ गया और इस साइड में प्लस ट्वेल्व एक्स इस साइड में आके हो गया माइनस में ट्वेल्व एक्स और इक्वल्स टू में क्या बचा इस साइड, कुछ भी नहीं तो जीरो। अब आप सिंपली देख सकते हैं यहाँ पर है एक्स क्यूब, यहाँ पर है माइनस एक्स क्यूब। सो इस एक्स क्यूब से ये एक्स क्यूब हो जाएगी कैंसिल, या फिर कह सकते हैं सिंपली एक्स क्यूब में से एक्स क्यूब हो गई हमारी माइनस। इसके बाद आते हैं एक्स स्क्वायर वाली टर्म्स पर। सो यहाँ पर है माइनस फोर एक्स स्क्वायर और यहाँ पर है सिक्स एक्स स्क्वायर। प्लस वाली टर्म सिक्स एक्स स्क्वायर में से माइनस कर देंगे फोर एक्स स्क्वायर को, तो ये आ जाएगा टू एक्स स्क्वायर। इसके बाद आएँगे एक्स वाली टर्म्स पर। सो यहाँ पर है माइनस एक्स, यहाँ पर है माइनस ट्वेल्व एक्स, दोनों माइनस के हैं तो साइन माइनस का ही रहेगा, लेकिन दोनों टर्म्स हो जाएँगी ऐड। ट्वेल्व एक्स में एक्स ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा थर्टीन एक्स। इसके बाद आएँगे कॉन्स्टेंट टर्म्स पर। सो कॉन्स्टेंट टर्म यहाँ पर है वन और एट, दोनों प्लस में है तो इनको प्लस करेंगे तो आ जाएगा प्लस में नाइन और इक्वल्स टू में जीरो। तो आप यहाँ पर देख सकते हो क्या ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, क्या ये इस फॉर्म में है, ए एक्स स्क्वायर प्लस में बी एक्स प्लस में c equals to zero, where a not equals to zero. क्या ये इक्वेशन इस फॉर्म में है? अगर है तो यहाँ पर लिख देंगे hence it is a quadratic equation. Eighth वाली प्रॉब्लम को सोल्व करने पर हमें जो इक्वेशन मिली वो क्या है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, क्योंकि वो इसके standard form a x square plus b x plus c equals to में zero where a not equals to zero इस फॉर्म में है, इसलिए ये हो गई क्वाड्रेटिक इक्वेशन। सो इसी के साथ क्वेश्चन नंबर वन के सभी पार्ट्स हो जाते हैं कंप्लीट। उम्मीद करूँगा सभी पार्ट्स आपको समझ में आए होंगे। यहाँ पर हमने क्या किया है इस क्वेश्चन में, क्लास नाइन्थ के बहुत सारे फॉर्मूले या फिर कहें आइडेंटिटीज का यूज किया है इन सभी पार्ट्स को सोल्व करने में। अगर सभी पार्ट आपको समझ में आए हैं तो अपने क्लासमेट्स के साथ इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दो।